आप में से बहुत सारे लोगों को बेसब्री से इंतजार होगा कि UPPSC यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का नया Exam Calendar कब आएगा। तो देखिए 9 जून 2020 को जो है इसका नया Exam Calendar आ चुका है। तो आइए आपको बता दूं मैं अपडेट जो है कि कौन सी परीक्षा किस तिथि को होगी। देखिए जो आपका सहायक अभियोजन अधिकारी का मुख्य परीक्षा 2018 वाला है, ये होगा 18 सात 2020 से। और जो आपका सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा का एग्जाम है, ठीक है, तो ये होगा आपका 25 सात 2020 से, ठीक है। और जो आपका खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम था, जिसका बहुत सारे लोगों को बेसब्री से इंतजार था, तो देखिए खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम कराया जाएगा सोलह आठ दो हज़ार बीस को, तो तैयार हो जाइए इसके लिए। और जो आपका कंप्यूटर सहायक का एग्जाम था, ये आपका होगा तेईस आठ दो हज़ार बीस को। और देखिए जो आपका 2016 वाला एग्जाम जो कैंसिल हुआ था सहायक समीक्षा अधिकारी वाला, तो ये एग्जाम होगा तेरह नौ दो हज़ार बीस को। तो इस डेट को नोट कर लीजिए, बहुत सारे लोग इसका इंतजार कर रहे थे। और देखिए जो आपका सहायक वन रक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी का एग्जाम है, ये आपका होगा उन्नीस नौ दो हज़ार बीस से। और जो आपका सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2020 तथा सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी परीक्षा था, ठीक है, 2020 वाला, तो ये आपका होगा ग्यारह दस दो हज़ार बीस को। और देखिए जो आपका सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा वाला एग्जाम है, ठीक है, ये होगा आपका एक ग्यारह दो हज़ार बीस को। और उद्योग विभाग उत्तर प्रदेश के अंतर्गत सहायक प्रबंधक गैर तकनीकी स्क्रीनिंग परीक्षा 2016 होगा बाईस ग्यारह दो हज़ार बीस को। और देखिए जो आपका खंड शिक्षा अधिकारी का जो है, यानी कि जो आपका बी ई ओ वाला एग्जाम है, ठीक है, तो इसका जो मेंस का एग्जाम है यह आपका होगा छः बारह दो हज़ार बीस को, यानी कि दिसंबर महीने में छः तारीख को, यानी कि छः दिसंबर को। और देखिए जो आपका समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा, समीक्षा अधिकारी का जो मुख्य परीक्षा है 2016 वाला है, ठीक है, तो इसका भी मेंस एग्जाम 22 दिसंबर 2020 को करा दिया जाएगा। और सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा का जो मुख्य परीक्षा होगा ये आपका होगा बाईस एक दो हज़ार इक्कीस से, ठीक है, यानी कि ये अगले साल आपका जो है जनवरी महीने में आयोजित होगा। और जो आपका सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी का मुख्य परीक्षा होगा, तो इसका मेंस एग्जाम कराया जाएगा तेरह दो दो हज़ार इक्कीस को, यानी कि अगले साल फरवरी महीने में तेरह तारीख को। तो ये था आपका नया अपडेट। और इसको जो है आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक पेज पे सारे सारे जो है एग्जाम के आपको जो है डेट वगैरह दिख रहे हैं। और आप एक काम और कर लीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा सभी ग्रुप में, ताकि और लोग भी जो है ये अपडेट ले सकें कि उनको भी मतलब ये अपडेट मिल जाए कि उनका कौन सा एग्जाम कब लगा हुआ है। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, have a nice day.